तो इस ट्रिक से आप अपने लिप पे लिप्स्टिक एजली अपलाई कर सकते हो जिससे आपके लिप पे क्रैक्स नहीं आएंगे और आपके लिप्स्टिक बहुत ही खुबसूरत दिखे अगर ऐख्यानों सबसे पहले एलसे मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आपके लिप्स्टिक रह प्रॉम shows यह प्लिप्सटिक अगर आपको प्लाइं हो करके ब्लास यह इलिप्स यशा करें नहीं तो first step में मैं अपने lip को scrub करूँगे ये step सिर्फ इनलों के लिए जिनके lip dry है जिनके lip smooth है वो ये step skip कर सकते है guys आये सबसे पहले मैं अपने lip को scrub करती हम ताकि ये soft हो जाए इसको पांच मिनद तक अच्छे से scrub करना है तो यह मैंने स्क्रब कर लिया है अब आप देख सकते हो अभी मेरे लिप बहुत ज्यादा प्लंप और सॉफ्ट लग रहे हैं तो इसके बाद में अपने लिप पे थोड़ा लिप बाम अप्लाई करूंगे तो याच सटेप उन लोगों के लिए जिनके लिपस उसे थोड़ी दार्रक होते है या फिर पूरे की पूरी लिप भी डार्क होती है तो उन लोगों को अपने लिप पे कंसीलीर अप्लाई करने होगा you जो लिखिए बीला में केशया गो खोर सब्सक्राइब खोरा करूंगिया के सबस्क्राइब करूंकि इस चरायों केशया है के बादुने सब्सक्राइब अप्लाइब करूंगे में यह किस ब्यूटी का वैजबबाट मैक लिप्स्ट्टिक अपने簡 के 귄대ょे को तो अब मैं आपको यह अप्लाई करके दिखाती हूँ जैसा कि आप देख सकते हो मैंने अपने लिप पे आर्ट लाइन बना लिया है तो अब मैं इसको फेड करूँ जैसा कि आप देख सकते हो मैंने अपने लिप पे अप्लाई कर लिया और यह कितनी स्मूधली मेरी लिप पे अप्लाई हो गया है और कोई भी लाइन्स मेरे लिप पे नहीं बनी है तो गाइस कैसी लगी मेरी वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें मिलतें अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बब बाई टेक केर वाव करते हूचियो पर बूलें अच्छी हो नेक्स्ट लगे तक करें वीडियो अच्छी लगी करें ये लगी हो था खिते हैं आग वीडियू हो तो लगी हो उशे हो बपने नेक्स्ट लो बब बच्ट